अभिमन्यु के प्यार को ठुकरा के अक्षरा ने लगाई है उसकी क्लास। अब इसके बाद Abhinav क्या करेगा? जी हाँ दोस्तों, स्टार प्लस के मोस्ट पॉपुलर सीरियल Yeh Rishta Kya Kehlata Hai में आगे दिखाया जाएगा कि किस तरह से अभिमन्यु जो है फिर से अक्षरा के सामने गिड़गिड़ाने वाला है। वो उससे कहने वाला है कि मेरी जिंदगी में वापस लौट आओ, लेकिन इस बार अक्षरा जो है वो अभिमन्यु की एक नहीं सुनने वाली है और ये सारी बातें Abhinav भी वहां खड़ा होकर सुनने वाला है। तो चलिए बताते हैं सीरियल के आने वाले ट्रैक में और क्या-क्या ट्विस्ट एंड टर्न्स आने वाले हैं। बस सबसे पहले तो आप देखेंगे किस तरह से अभिमन्यु और अक्षरा जो है मंदिर के सामने खड़े होते हैं, जहां पर अभिमन्यु जो है अक्षरा से मिलने जाता है और कहता है कि मुझे तुमसे बात करनी है। जब से अभिमन्यु को पता चला था कि अक्षरा कसौली आ गई है तो अभिमन्यु भी उसके पीछे पीछे आ गया और उसको बहुत सारी बातें कही। जी हाँ, अभिमन्यु ने अक्षरा को बोला कि मुझे पता है हम दोनों की खुशियां साथ में हैं, हम दोनों अलग रहकर खुश रह ही नहीं पाएंगे। ये सारी बातें अभिमन्यु जो है अक्षरा से कहता है, लेकिन अक्षरा इस बार उसकी एक नहीं सुनती है। साथ ही आप ये भी देखेंगे किस तरह से अभिमन्यु जो है अक्षरा को कहता है प्लीज मेरे पास वापस लौट आओ। इस बात पर अक्षरा जो है वो कहती है तुम्हें क्या लगता है मैं अपने बच्चे अपने पति को छोड़कर तुम्हारे पास वापस चले आऊं? तुम्हारे लिए जो प्यार था वो अब खत्म हो चुका है। तुम्हें क्या लगता है हर चीज इतनी इजी होती है? ये सारी बातें अक्षरा जो है अभिमन्यु को कहती है और वहीं पे खड़ा हुआ Abhinav जो है उन दोनों की सारी बातें सुन रहा होता है और कहीं ना कहीं Abhinav को ये फील हो जाता है कि अभिमन्यु ही नहीं बल्कि अक्षरा भी उससे अब भी बहुत प्यार करती है। Abhinav को वो बातें याद आती हैं कि किस तरह से हॉस्पिटल में अभिमन्यु ने बोला था कि अक्षरा अब भी मुझसे ही प्यार करती है, वो तो उसकी मजबूरी है जो तुम्हारे साथ उसे रहना पड़ रहा है। ये सारी बातें Abhinav याद करके बहुत परेशान हो रहा होता है। तो वहीं दूसरी तरफ अक्षरा जो है बार-बार अभिमन्यु के सामने यही दलील देती है कि वो अभिमन्यु से अब प्यार नहीं करती। वो कहती है मुझे पता है जब तुम्हारा एक्सीडेंट हुआ था तो मैं काफी ज्यादा घबरा गई थी, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि मैं अब भी तुमसे प्यार करती हूँ। तुमसे प्यार करने की गलती सबसे बड़ी थी मेरी पास्ट में और अब मैं उसे दोहराना नहीं चाहती हूँ। तुम याद रखना तुम बहुत बुरे हो और तुम्हें याद है कि जब नील की डेथ हुई थी तो सारा का सारा इल्जाम तुमने मुझ पे लगा दिया था। क्या अगर नील की जगह मैं मर गई होती तो तुम नील से रिश्ता तोड़ देते? नहीं, क्योंकि नील जो है वो तुम्हारा अपना था और तुमने मुझे कभी अपना समझा नहीं। अब ये सारी चीजें जो है अक्षरा ने अभिमन्यु को बोली है। अब वहीं पर अभिमन्यु जो है वो पागलों की तरह परेशान हो रहा है। अब देखना इंटरेस्टिंग होने वाला है कि इसके बाद Abhinav का क्या फैसला होगा। साथ ही अभिमन्यु क्या अब आरोही से शादी कर लेगा? आपका क्या कहना है कमेंट करके जरूर बताइएगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। टीवी बॉलीवुड से जुड़ी हुई तमाम अपडेट के लिए जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आप इस वीडियो को हमारे फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो जल्दी से इसे भी फॉलो कर लें।